पीवी पर पिछले 12 साल से राच करने वाला शो ये रिष्टा क्या क्यालाता है जिसे आज भी दर्शक उतना ही प्यार देते हैं जितना पहले देते थे और इसका श्या जाता है शो में नजर आई एक्ट्रिस इसको जिन्होंने अपनी अदाईगी के साथ दर्शकों को शो से बांदे रखा पर क्या आप जानते हैं कि शो में बहतरीन अदाईगी प्रदर्शन करने वाली एक्ट्रस क्या पढ़ाई लिखाई में भी इतनी ही बहतरीन रही हैं आखिर कितनी पड़ी लिखी है इस शो की अपिनेत्रियों के एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बताने वाले हैं तो आई एक एक करके जानते हैं इस शो की कौन सी अक्ट्रस कितनी पड़ी लिखी हैं नमबर एक हिना खान ये रिष्टा शो की कहानी शुरू करने वाली अक्षरा बन कर हिना खान ने अपनी आक्टिंग से सभी का इतना दिल जीता था कि आज भी लोग इन इन दिनों अक्षरा और अभिनक की बेटी अभीरा का किरदान इभा रही हैं जो काफी पड़ी लिखी है और रियल लाइफ में भी इन्होंने अच्छी पढ़ाई लिखाई की है इन्होंने इंग्लिश में ग्रैजुएशन की डिगरी हासल की है तभी तो ये बहुत शिवांगी जोशी ये रिष्टा क्या कहलाता है शो की असली जान नायरा बनी शिवांगी जोशी ने पाइंड हॉल स्कूल दहरादून में अपनी शुरुवाती पढ़ाई की फिर इन्होंने अपने होम ताउन दहरादून से बी-ए में ग्रैजुएशन की डिगरी हासल की है और आज अपनी एक्टिंग के जरिये टीवी इंडरस्टी में चाही हुई है नमबर चार कांची सिंग कांची सिंग को आपनी ये रिष्टा क्या कहलाता है शो में गायत्री का किरदान निभाते हुए देखा होगा जो अपनी पढ़ाई के प्रती काफी डेडिकेट रही है वही रियल लाइट में भी अपनी एजुकेशन को लेकर काफी जुनूनी रही है और इसी जुनून के साथ इन्होंने मुंबई के कॉलिज से ग्राजुशन की डिगरी हासल की है नमर बास प्रणाली राठो नायरा के बेटी अक्षरा के रोल से सब को दिवाना बनाने वा आरोही के रूप में करिश्मा सावंत ने अपनी आक्टिंग का बेहतरी नमूना पेश किया था पर क्या आप जानते हैं कि आक्टिंग में इतनी एक्सपर्ट होने वाली करिश्मा कितनी बड़ी लिखी है तो बता दें कि इन्होंने मुंबई के मीठी बाई कॉलिज से ही ग कारे में जानना चाते हैं कि आखिरी कितनी पड़ी लिखी हैं तो बता दें कि इन्होंने आक्टिंग की दुनिया में आने से पहले ग्रेटवेशन की भिगशन की दिगरी हासिल कर ली थी दोस्तों आपकी एजुकेशन इनमें से किस अक्टरस से मिलती जुलती है कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें